अक्षे कुमार ने दिया ट्रोल्स को जवाब साल के बाके दिन क्या तुम्हारे घर आउं? तीन साल में दे चुके हैं 9 फ्लॉप फिल्मे लेटेस्ट रिलीस सरफिरा भी रही नाकाम ट्रोल्स बोले साल में 4 फिल्मे करने से अच्छा है एक फिल्म ढंकी कर लो दोस्तों बॉलिवोड स्टार अक्षे कुमार की करियर की गाड़ी पटरी से उतरी चल रही है तीन साल में 9 फिल्मे फ्लॉप देने के बाद अक्षे कुमार अपने ट्रेडिशनल तरीके से ही फिल्मे करने में जुटे हुए है एक समय में बॉलिवोड के सफल फिल्में देने वाले हीरोस के गिंती में अक्षे का नाम सबसे उपर शामिल था लेकिन अब पिछले 4 सालों से अक्षे का करियर ठप चल रहा अक्षे के करियर में इतना लंबा ठंडा फेज नहीं आया है और अक्षे के काम करने का वही रवया जो उनका ट्रेड मार्क रहा है अब सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जाने लगा है सोशल मीडिया पर अक्षे को अक्षर इस बात के लिए ट्रोल किया जाता रहा है कि वो साल में 4 फिल्मे करते हैं अब अक्षय ने इस बात का पलट कर जवाब दिया है। ट्रोल्स बोले इस साल में चार फिल्में करने से अच्छा है एक फिल्म ढंकी कर लो। सर फिरा के प्रमोशन में जुटे अक्षय ने एक इंटर्वियू में अपने करियर को ले कर बात की। अक्षय ने कहा कि लोग उनसे पूछते हैं कि वो साल में 4-4 फिल्में क्यों करते हैं और एक ही फिल्म पर क्यों ध्यान नहीं देते। जिसको काम मिल रहा है उसको तो करने दो आपको बता दें लॉक्डाउन के बाद अक्षे की फिल्म में बॉक्स ओफिस पर उस तरह नहीं पफॉर्म कर पा रही जैसे पहले कर रही थी सूर्य बंशी को छोड़कर अक्षे के लीड रोल वाली एक भी फिल्म बॉक्स ओफिस पर काम्याब नहीं हो पाई है अक्षे कुमार की लेटेस फिल्म सरफिरा है तमिल फिल्म का रिमेक अक्षे कुमार की लेटेस फिल्म सर्फिराथ तमिल फिल्म सुरा रेपोर्टरू का रिमेक है इसकी कहानी एरलाइन सर्विस एर डेकन के फाउंडर कैप्टन जी आर गोपिनाथ की लाइफ पर बेस्ड है जल्द आने वाली है फिल्म खेल खेल में three two के साथ होगी टककर अब अक्षे जल्द ही फिल्म केल खेल में में नजर आएंगे इस फिल्म में तापसी पन्नू, फरदीन खान, वानी कपूर और एमी विर्ट भी नजर आएंगे खेल खेल में 15 आगस को थियेटर्स में रिलीज हो रही है अक्षे की ये फिल्म श्रद्दा कपूर की स्त्री टू और जॉन अबरहम की वेदा के साथ क्लैश होगी